हेलो साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और जमकर पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, आप लोग को पता है कि अभी हम लोग ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं और ज्योग्राफी में Indian geography यानी कि भारत का भूगोल हम लोग पढ़ रहे हैं। और आज का जो वीडियो होगा दोस्तों, आज हमारा Indian geography का पांचवा लेक्चर है, फाइव लेक्चर है। इससे पहले आप लोग को बता दें कि चार वीडियो Indian geography पे मैंने अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो सबसे पहले उन चार वीडियो को देखें ताकि आगे का जो चीज़ें हम पढ़ाएंगे वो आप लोग को ईजिली पूर्वक समझ में आ सके। ठीक है, तो आइए हम लोग पढ़ते हैं आज Indian geography का पांचवा लेक्चर, भारतीय भूगोल का पांचवा लेक्चर हम लोग पढ़ेंगे। और आप लोग को बता दें कि राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश यानी भारत का जितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है उन सभी राज्यों की राजधानी बता चुके थे और केंद्र शासित प्रदेश का भी राजधानी बता चुके थे। तो उस वीडियो को आप लोग जाइए और सबसे पहले देखिए उसमें, ठीक है। और उसमें आप लोग को बताए थे कि हमारा जो राज्य है उस राज्य में राज्य की राजधानी कहाँ है, केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी कहाँ है और कौन से राज्य में कितने ज़िले हैं, ये भी बता चुके थे। आज हम लोग स्पेशलिस्ट पढ़ेंगे राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेशों से जुड़े हुए। आज हम लोग जो भी राज्य है उसमें कितने ज़िले हैं और उस एक एक राज्यों के बारे में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। इसका क्षेत्रफल कितना है, इसका गठन कब हुआ, ये सारे चीज़ों को हम लोग आज पढ़ेंगे। तो आप लोग को अच्छा लगेगा ये वीडियो और चीज़ें समझ में आती है, आप लोग को मेरे वीडियो से फ़ायदा होता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर लीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो आगे अपलोड करूं वो आप लोगों को आसानी पूर्वक प्राप्त हो सके। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना सेशन Indian geography का पांचवा लेक्चर और राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश। तो राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं अरुणाचल प्रदेश को। अरुणाचल प्रदेश के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे अरुणाचल प्रदेश। अब अरुणाचल प्रदेश की राजधानी की बात करें तो यहाँ इसका जो राजधानी था वो क्या था? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है दोस्तों? ईटानगर। और ये इसका एक टॉपिक हम अलग बनाए थे, सभी राज्यों की राजधानी और केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानी और कौन से राज्य में कितने जिले हैं, कौन से केंद्र शासित प्रदेश में जिले, इसका भी वीडियो एक ही में, सभी कुछ एक ही में था, उसको पहले आप लोग जाकर देखिए। ठीक है, अगर अरुणाचल प्रदेश की कुल क्षेत्रफल की बात करें तो वो है तिरासी हजार सात सौ तैतालीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश की कुल क्षेत्रफल कितना है दोस्तों? तो तिरासी हजार सात सौ तैतालीस वर्ग किलोमीटर है। और यहाँ पे कुल जिले की बात करें, कुल जिले तेईस जिले हैं, ठीक है, तेईस जिले हैं। और साक्षरता दर कितना है? साक्षरता दर है दोस्तों sixty three point eight, sixty three point three eight प्रतिशत साक्षरता दर ये है। साक्षरता दर है कितना? Sixty three point three eight प्रतिशत है। जबकि लिंगानुपात की बात करें तो ये नौ सौ अड़तीस है। अब लिंगानुपात का मतलब क्या होता है? तो एक हज़ार पुरुष पे नौ सौ अड़तीस स्त्रियां है, ठीक है, यही लिंगानुपात होती है। यहाँ की मुख्य जो भाषाएं हैं वो अंग्रेजी है। कौन कौन भाषा है? अंग्रेजी है, मोनपा है, मोनप्पा, मोनपा है, और मीजी और अक्का। यहाँ की ये भाषा है अंग्रेजी, मोनपा, मीजी और अक्का, और कुछ अन्य भी होगा। तो ये चार भाषाएं आप लोग माइंड में सेट करें तो क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो ये चीज़ें हम लोगों ने देखा कि अरुणाचल प्रदेश जो राज्य है उसकी राजधानी ईटानगर है, और अरुणाचल प्रदेश की कुल जो क्षेत्रफल है वो तिरासी हज़ार सात सौ तैंतालीस वर्ग किलोमीटर है। जबकि यहाँ कुल जिले की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तेईस है। हमारा जो बिहार है उसमें कितने जिले? अड़तीस जिले। तो उन सभी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे बारी बारी से। तो अरुणाचल प्रदेश राज्य में कितनी कितने जिले? तेईस। साक्षरता दर यहाँ की कितनी है? तो तिरसठ पॉइंट तीन एट प्रतिशत। और लिंगानुपात कितना है? नौ सौ अड़तीस, यानी एक हज़ार पुरुष पे यहाँ नौ सौ अड़तीस स्त्रियाँ है। यहाँ की मुख्य भाषाएं क्या है? सबसे पहले आया अंग्रेजी, यानी कि अंग्रेजी यहाँ पे ज़्यादा चलता होगा। उसके बाद मोनपा है, मीजी है, अक्का है, ये सब वहाँ का लैंग्वेज है, भाषा है, ठीक है। अब ये तो हो गया, और कुछ अन्य भी भाषा है और इससे जुड़े अरुणाचल प्रदेश से जुड़े हुए और कुछ, जैसे अरुणाचल प्रदेश का जो प्राचीन नाम था वो था नेफा। क्या था? नेफा। अब नेफा क्या होता है? तो नेफा जो होता है वो इंग्लिश एक वर्ड है, एन ई एफ ए, नेफा। अब ये नेफा का मतलब होता है क्या, तो इसको हम लोग जानते हैं। नॉर्थ ईस्ट, इसका मतलब होता है नॉर्थ ईस्ट North East Frontier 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 Agency Agency यानी कि एन ई एफ है, यानी कि नेफा का जो फुल फॉर्म होता है नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, ठीक है। ये इसका नाम से जाना जाता था अरुणाचल प्रदेश, नेफा के नाम से जाना जाता था। लेकिन 20 जनवरी, 20 जनवरी कब दोस्तों, 20 जनवरी, सबसे पहले तो बात करें कि अरुणाचल प्रदेश को नेफा कहा जाता था प्राचीन में, और उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में क्या किया गया, 20 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश घोषित बनाया गया और 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया। 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को, ये इसका ऐतिहासिक है। यानी कहने का मतलब है क्या दोस्तों, कहने का मतलब कि ये जो अरुणाचल प्रदेश है उसको नेफा के पहले नाम से जाना जाता था। किस नाम से? नेफा। अब नेफा क्या है? तो नेफा एक इंग्लिश वर्ड है, एन ई एफ है। अब एन का मतलब होता है, इस नेफा का फुल फॉर्म होता है एन से नॉर्थ, ई से ईस्ट, एफ से फ्रंटियर और ए से एजेंसी, यानी कि नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी। अब ये ने प्राचीन में इसको नेफा के नाम से जाना जाता था, लेकिन 20 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को इसको केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया और फिर 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि अरुणाचल प्रदेश को केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया? तो 20 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को, जबकि इसको पूर्ण राज्य का दर्जा कब मिला? तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को। इतनी चीज़ें आप लोग जाने। अब इसके बाद हम लोग जानते हैं कि अरुणाचल प्रदेश की स्थिति, यानी अरुणाचल प्रदेश भारत के किस हिस्से में अवस्थित है, इसको हम लोग जानते हैं। तो कहता है कि अरुणाचल प्रदेश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा उत्तर और उत्तर पूर्व में चीन से, यानी अरुणाचल प्रदेश का जो उत्तरी जो सीमा है वो चीन से जुड़ती है, उत्तर पूर्व में चीन से जुड़ती है, और पश्चिम में भूटान से, भूटान से, और पूर्व में म्यांमार से, म्यांमार से भी जुड़ता है। और लगते अरुणाचल प्रदेश में गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। अरुणाचल प्रदेश जो है वो गुवाहाटी, गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। तो क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन क्या आ सकता है कि ये जो अरुणाचल प्रदेश है वो किस न्यायालय के अंतर्गत आता है? तो अरुणाचल प्रदेश गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। अरुणाचल प्रदेश का जो सीमा है उत्तर पूर्व में वो चीन से जुड़ती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, पश्चिम में भूटान से और पूरब में म्यांमार से, ठीक है। उत्तर में चीन से, पश्चिम में भूटान से और ये पूरब में क्या किससे? भूटान, ये म्यांमार से जुड़ती है। यानी कि ये तीन देशों से, चीन, भूटान और म्यांमार से अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। और अरुणाचल प्रदेश किस न्यायालय के अंतर्गत आता है? तो गुवाहाटी न्यायालय के अंतर्गत आता है। तो ये था अरुणाचल प्रदेश से जुड़े हुए कुछ बेसिक जो जानकारी था वो, जहां से सवाल बनते हैं। आप लोग इसे जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए या कॉपी में नोट्स बनाते चलिए। आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अरुणाचल प्रदेश को हम लोगों ने बारीकी से समझ लिया कि अरुणाचल प्रदेश को पहले जो प्राचीन नाम था नेफा नाम था, लेकिन 20 जनवरी 1972 को इसे केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया। फिर 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को क्या किया गया, इसको पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। अरुणाचल प्रदेश को, अरुणाचल प्रदेश जो है वो गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। अरुणाचल प्रदेश है जो तीन देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। पहला उत्तरी पूर्व में चीन, पश्चिम में भूटान और पूरब में है म्यांमार। ये तीन चीज़ों, ये तीन देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। इतने चीज़ें को आप लोग समझे। उसके बाद हम लोग आते हैं असम। अरुणाचल प्रदेश के बाद हम लोग आते हैं असम। अब असम की राजधानी सभी को पता होगा कि दिसपुर है। असम की राजधानी कहाँ है? दिसपुर है, ठीक है। असम की राजधानी कहाँ दोस्तों? तो वो है दिसपुर। इसकी क्षेत्रफल की बात करें तो ये है अठहत्तर हजार, अठहत्तर हजार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर, अठहत्तर हजार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर। जबकि अरुणाचल प्रदेश की क्षेत्रफल की बात करें तो ये था तिरासी हजार सात सौ तैंतालीस वर्ग किलोमीटर। यहाँ कुल जिले की बात करें, कुल जिला यहाँ पे तैंतीस जिला है, तैंतीस जिला है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में कुल तेईस जिला ही था, यानी कि अरुणाचल प्रदेश से दस जिला अधिक है असम में। ओके, उसके बाद आता है लिंगानुपात। तो लिंगानुपात यहाँ अरुणाचल प्रदेश में अड़तीस था, लेकिन यहाँ पे नौ सौ अंठावन है, सॉरी नौ सौ अंठावन है, ठीक है। लिंगानुपात कितना? नौ सौ अंठावन है। साक्षरता दर भी यहाँ अधिक है, seventy three point eight one प्रतिशत है, seventy three point one eight प्रतिशत यानी अट्ठारह प्रतिशत है। यहाँ की जो मुख्य भाषाएं हैं वो असमिया है, असमिया, बोडो, बोडो यहाँ की भाषा है। उसके बाद कार्बी, कार्बी ये है, ठीक है। तो ये असम, यहाँ ये हो गया असम से कुछ बेसिक जानकारी कि असम की राजधानी दिसपुर, इसका जो कुल क्षेत्रफल है वो अठहत्तर हज़ार चार सौ अड़तीस वर्ग किलोमीटर। यहाँ जिले की बात करें तो ये तैंतीस जिला यहाँ है। लिंगानुपात यानी कि एक हज़ार पुरुष पे नौ सौ अंठावन स्त्रियाँ यहाँ। साक्षरता दर यानी कितने लोग, कितने प्रतिशत लोग पढ़े लिखे हैं, तो 73.18 प्रतिशत है जो शिक्षित है। यहाँ की मुख्य भाषा की बात करें तो असम में असमिया बोली जाती है, बोडो, कार्बी। तो क्वेश्चन आता है, कैसे आता है क्वेश्चन भाषा से जुड़े हुए कि कार्बी कहाँ की मुख्य भाषाएं हैं, तो कार्बी है जो असम की। बोडो कहाँ की मुख्य भाषा है, बोडो की, बोडो है जो असमिया, असम का है। असमिया तो असम से असमिया तो होता ही है, तो असम का ही ये मुख्य भाषा है। अच्छा, ये तो हो गया। अब इसकी स्थापना की बात करते हैं। स्थापना की, स्थापना कब हुआ दोस्तों इसकी, तो इसका जो स्थापना हुआ था 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी 1950 को, यानी कि जिस दिन हमारा देश में ये जो गणतंत्र दिवस यानी कि हमारा कानून बना था, हमारा नियम संविधान का निर्माण हुआ था 26 जनवरी 1950 को, उसी दिन असम का स्थापना हुआ था। और एक यहाँ से एक पॉलिटिक्स के लिए क्वेश्चन याद रखें कि हमारा संविधान कब बना, तो 26 जनवरी 1950 ईस्वी को बना। और असम का भी स्थापना दिवस हमारा जो संविधान बना था उसी दिन हुआ था। तो ये चीज़ें आप लोग सेट करें माइंड में। अब इसकी बात करें, जबकि ये तो स्थापना दिवस हो गया इसका 26 जनवरी 1950 को, लेकिन अरुणाचल प्रदेश की स्थापना बताए थे, क्या बताए थे दोस्तों कि 20 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी को उसको केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया, लेकिन 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को उसे पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया, ठीक है। तो आप लोग इतने चीज़ों को समझे। उसके बाद हम लोग आते हैं इसकी स्थिति के बारे में। असम की स्थिति यानी असम किधर है और किस किस से ये सीमा बढ़ती। तो असम कहता है, असम को पूर्वोत्तर भारत कहा जाता है तथा पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। क्वेश्चन आ सकता है कि पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है, तो पूर्वोत्तर राज्यों का जो प्रवेश द्वार कहा जाता है वो असम को कहा जाता है, क्योंकि ये भारत के बिल्कुल पूरब दिशा में स्थित है, इसीलिए भारत का पूर्वोत्तर द्वार यानी कि पूर्वोत्तर जो गेट होता है वो किसे कहा जाता है, किस राज्य को, तो असम को कहा जाता है भारत का पूर्वोत्तर द्वार, पूर्वोत्तर प्रवेश द्वार। अब इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बांग्लादेश और भूटान के साथ स्पर्श करती है। ये दो देशों के साथ, बांग्लादेश और भूटान, दो देशों के साथ ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, जबकि अरुणाचल प्रदेश तीन देशों के साथ। और वो तीन देशों कौन-कौन था? तो एक था भूट-, चीन, भूटान और म्यांमार, ये था तीन देशों के साथ। जबकि ये जो, अ, ये असम है, ये दो देशों के साथ, बांग्लादेश और भूटान के साथ सीमावर्ती क्षेत्र बनाती है। बिहू असम में मनाए जाने वाला प्रमुख त्यौहार है। एक नाम याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आएगा। बिहू है जो असम में मनाए जाने वाला एक बहुत बड़ा फेस्टिवल है। क्वेश्चन आ सकता है कि बिहू कहाँ मनाए जाने वाला एक प्रमुख पर्व है या प्रमुख त्यौहार है। तो बिहू जो पर्व है दोस्तों, ये असम में मनाया जाता है। तो आप लोग को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आता है तो कमेंट कीजिए, कमेंट में बताइए कि हाँ आपका वीडियो मेरे लिए यूजफुल है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। आइए हम लोग आगे की ओर और बढ़ते हैं। इसे आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अभी तक हम लोगों ने दो देशों, दो राज्यों को पढ़ा। ए, क्या पढ़ा दोस्तों कि असम का जो एक महत्वपूर्ण फेस्टिवल है, यानी एक बहुत ही बड़ा फेस्टिवल है, वो है बिहू। और असम है जो दो देशों के साथ सीमावर्ती क्षेत्र अंतर्राष्ट्रीय सीमा का निर्माण करती है, भूटान और बांग्लादेश के साथ। और असम का जो स्थापना हुआ था वो हुआ था 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। अब हमारा तीसरा जो राज्य होगा वो होगा बिहार। बिहार और बिहार की राजधानी सभी को पत-, पता होगा कि पटना है। बिहार की राजधानी कहाँ है दोस्तों? पटना है। अगर यहाँ पे कुल जिलों की बात करें तो कुल जिला बिहार में कितना जिला? अड़तीस है दोस्तों। अगर इसका कुल क्षेत्रफल की बात करें तो कुल क्षेत्रफल है दोस्तों चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर बिहार का कुल क्षेत्रफल है। बिहार में कुल कितने जिले हैं? तो अड़तीस जिले हैं। बिहार की राजधानी कहाँ है? तो पटना है। इतने चीज़ें आप लोग जाने। यहाँ की जो लिंगानुपात है 918 है, यानी कि सबसे कम है दोस्तों ये, जबकि अरुणाचल प्रदेश में 938 था और असम में नौ सौ अंठावन था, लेकिन बिहार में 918, यानी कि यहाँ के लिंगानुपात यानी बहुत कम है। साक्षरता दर की बात करें तो यहाँ साक्षरता दर भी बहुत कम है, यहाँ 61.8 प्रतिशत ही, 61.80 प्रतिशत लोग ही पढ़े लिखे हैं। यहाँ की इसकी स्थापना की बात करें तो इसका स्थापना हुआ था 31 मार्च, 31 मार्च 1936 ईस्वी को, ठीक है। 31 मार्च 1936 ईस्वी को बिहार की स्थापना हुआ था।
ओके, और यहाँ की जो मुख्य भाषा है, यहाँ पे दो ही भाषा बोला जाता है। क्या क्या बोला जाता है? हिंदी, हिंदी तो सबसे, उसके बाद उर्दू, क्योंकि यहाँ पे दो धर्म के लोग ज़्यादा रहते हैं, एक हिंदू और एक मुस्लिम। दो धर्म है यहाँ पे ज़्यादा निवास करते हैं। और मुस्लिम का जो शब्द होता है, लैंग्वेज भाषा होता है, वो उर्दू होता है, और हिंदू का तो हिंदी होता ही। तो ये चीज़ें आप लोग जाने बिहार से जुड़े हुए कि बिहार का जो राजधानी पटना, बिहार में कुल अड़तीस जिले, बिहार का टोटल जो क्षेत्रफल है चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, और बिहार की लिंगानुपात 918 है। जबकि यहाँ साक्षरता की दर की बात करें तो इकसठ पॉइंट एट जीरो प्रतिशत है। और इसकी स्थापना की बात करें तो 31 मार्च 1936 ईस्वी को हुआ था। ये बंगाल से विभाजन होकर हुआ था और उड़ीसा सहित, उड़ीसा और बिहार सहित 1 अप्रैल 1936 ईस्वी को ये स्थापना इसका हुआ। यहाँ की जो मुख्य भाषा था वो हिंदी और उर्दू है। ये चीज़ें, इतनी चीज़ें आप जानें। अब इसके बारे में कुछ और जानते हैं। क्या है कि तुर्की के इस्तांबुल में विश्व धरोहर समिति की चालीसवीं बैठक में बिहार के ऐतिहासिक नालंदा विश्वविद्यालय के प्राचीन अवशेषों को यूनेस्को के विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया। यानी कि जो बिहार की जो नालंदा विश्वविद्यालय है, इसको यूनेस, यूनेस्को के जो विश्व धरोहर है उसके रूप में शामिल किया गया। यूनेस्को के विश्व धरोहर के इस क्वेश्चन आ सकता है कि यूनेस्को के विश्व धरोहर के रूप में किस बिहार के किस विश्वविद्यालय को शामिल किया गया, तो वो नालंदा विश्वविद्यालय। और बिहार में दो बड़े विश्व विश्व विश्वविद्यालय था, एक था नालंदा विश्वविद्यालय जिसको कुमार गुप्त के द्वारा बनाया गया, जबकि दूसरा जो था वो नालंदा विश्वविद्यालय था, ठीक, सॉरी दूसरा था विक्रमशिला विश्वविद्यालय। ये कुमार, ये जो कुमार क्या था दोस्तों, ये नालंदा विश्वविद्यालय है, इसको कुमार गुप्त ने बनाया था, जबकि इसको ध्वस्त किया था बख्तियार खिलजी। बीपीएससी में ये क्वेश्चन पूछ दिया था कि नालंदा विश्वविद्यालय को किसके द्वारा ध्वस्त किया गया, तो बख्तियार खिलजी के द्वारा। किसके द्वारा बनाया गया, तो कुमार गुप्त के द्वारा। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो थोड़ा एक्सटर्नल जानकारी हो जाता है एक्स्ट्रा में, तो आप लोग इसे एक एक पॉइंट नोट करते चलिए। यहाँ से भी सवाल बनते हैं, यूपीएससी बीपीएससी अगर आप पढ़ते हैं तो यहाँ से हर एक पॉइंट से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देखा बिहार, ठीक है, बिहार के स्थापना दिवस 31 मार्च 1936 ईस्वी को। इसका टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। इसके में कुल जिले की बात करें तो 38, और इसकी राजधानी की बात करें तो पटना। ये चीज़ें आप लोग जानें। अब हम हम लोग आते हैं चौथे जिले की तरफ। चौथा जिला छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़।
गढ़। चौथा जिला क्या है दोस्तों? छत्तीसगढ़ है। और छत्तीसगढ़ की राजधानी की बात करें तो क्या है? रायपुर है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर। अब राज राजधानी भी यहाँ से माइंड में सेट होते चलेगा और इससे पहले राज राजधानी के ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं। सभी 29 जो राज्य है, भारत में 29 राज्य है और सात केंद्र शासित प्रदेश है। तो इन सारे 29 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का जो राजधानी है वो भी बता चुके हैं और इन सारे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कितने जिले हैं ये भी हम बता चुके हैं। तो आप लोग मेरा फोर्थ जो लेक्चर है, ये पांचवा लेक्चर है, इससे पहले वाले जो लेक्चर बताए थे उसमें आप लोग को ये मिल जाएगा, आप लोग वहाँ से जाकर देख सकते हैं। आइए हम लोग चलते हैं जो चौथा राज्य है हमारा छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर, इसको पढ़ते हैं। इसका जो क्षेत्रफल है दोस्तों ये सबसे ज़्यादा है। क्या सबसे ज़्यादा है कि एक लाख पैंतीस हजार, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर, यानी कि बहुत बड़ा है दोस्तों, एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है इसका क्षेत्रफल, टोटल क्षेत्रफल। अच्छा, यहाँ जिले की बात करें तो यहाँ कुल सत्ताईस जिला है। बताइए, जिला भी कम है, क्षेत्रफल इतना अत्यधिक है। और यहाँ के लिंगानुपात भी सबसे अधिक है, नौ सौ इक्यानवे लिंगानुपात है। और यहाँ की साक्षरता दर भी अधिक है, सेवेंटी प्रतिशत, सेवेंटी पॉइंट टू एट प्रतिशत है यहाँ का लिंगानुपात। यहाँ की भाषाएं हैं जो दो भाषा है, एक तो हो जाएगा हिंदी भाषा बोला जाता है और दूसरा छत्तीसी, छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी भाषा है, ठीक है। तो इतने चीज़ें आप लोग जाने, क्या जाने कि छत्तीसगढ़ की जो राजधानी है वो रायपुर है और यहाँ का जो टोटल क्षेत्रफल है वो है एक लाख पैंतीस हजार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर। और यहाँ पे कुल जिलों की बात करें तो ये सत्ताईस जिला है। लिंगानुपात की बात करें नौ सौ इक्यानवे है। साक्षरता दर की बात करें तो सत्तर पॉइंट टू आठ प्रतिशत है, ठीक है। यहाँ के मुख्य भाषा हिंदी, छत्तीसगढ़ी, दो मुख्य भाषा है। अच्छा, ये तो हो गया। अब इसकी स्थापना की बात करते हैं तो इसकी स्थापना क्या हुआ कि एक नवंबर 2000 ईस्वी को, ये एक नवंबर 2000 ईस्वी को कितना दोस्तों, एक नवंबर 2000 ईस्वी को ये मध्य प्रदेश से अलग हुआ था, जबकि 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार से झारखंड अलग हुआ था, लेकिन 1 नवंबर 2000 ईस्वी को मध्य प्रदेश से ये छत्तीसगढ़, यानी कि सब पहले मध्य मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों एक ही में सम्मिलित था, लेकिन 1 नवंबर 2000 ईस्वी को मध्य प्रदेश अलग हो गया और उसी तरीके से हमारा बिहार से 15 नवंबर 2000 ईस्वी को झारखंड ये भारत के अट्ठाईसवें राज्य में के रूप में सम्मिलित हुआ था।
स्थापना उसका हुआ था। <coughs> जबकि 1 नवंबर 2000 ईस्वी को मध्य प्रदेश से इसको अलग करके भारत के 26वें राज्य के रूप में छत्तीसगढ़ को गठित किया गया। तो क्वेश्चन आता है कि भारत का 26वें राज्य के रूप में किसको गठित किया गया? तो छत्तीसगढ़ को। भारत का 28वें राज्य के रूप में किसको गठित किया गया? तो 28वें राज्य के रूप में गठित किया गया था झारखंड को। ठीक है। अब कहता प्राचीन काल में यह राज्य दक्षिण कोसल के नाम से जाना जाता था। प्राचीन काल, इसका प्राचीन नाम क्या था? तो दक्षिण कोसल। क्वेश्चन आता है कि दक्षिण कोसल के नाम से किसे जाना जाता है? तो छत्तीसगढ़ को, क्योंकि ये भारत का दक्षिणी इलाकों की राज्य है तो इसको दक्षिण कोसल के नाम से जाना जाता था। बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आइए फिर से इसको हम लोग एक बार फिर से करते हैं रिवाइज। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर, इसका टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो एक लाख पैंतीस हजार एक सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर, जबकि यहाँ कुल जिले की बात करें छत्तीसगढ़ में कितने जिले हैं तो सत्ताईस जिले हैं। यहाँ की लिंगानुपात की बात करें तो नौ से इक्यानवे स्त्री है एक हजार पुरुष पे, यानी कि सिर्फ नौ पुरुष यहाँ पे अत्यधिक है, यानी कि बहुत ज़्यादा इसका लिंगानुपात है। अच्छी बात है, पुरुषों के बराबर स्त्री को होनी चाहिए। और जबकि यहाँ की साक्षरता दर की बात करें तो ये है seventy point two eight प्रतिशत, यानी ये भी अच्छी है। और यहाँ की दो मुख्य भाषाएं हिंदी, छत्तीसगढ़ी, जबकि हम लोग असम में पढ़े थे असमिया था तो इसका छत्तीसगढ़ी है। इसकी स्थापना कब हुआ छत्तीसगढ़ को? तो 1 नवंबर 2000 ईस्वी को मध्य प्रदेश से यह अलग होकर, मध्य प्रदेश से दो एक नवंबर 2000 ईस्वी को अलग करके भारत के 28वें राज्य के रूप में इसको स्थापना कर दिया गया। तो इसका मध्य, ये छत्तीसगढ़ का स्थापना कब हुआ? तो 1 नवंबर 2000 ईस्वी को। किससे ये अलग हुआ? तो मध्य प्रदेश से। भारत के कौन सा राज्य है ये, कितना स्थान पर राज्य है? तो 26वां राज्य है। और इसको प्राचीन नाम क्या था? तो दक्षिण कोसल। इतनी चीज़ें आप लोग जाने फटाफट, अच्छे लग रहा होगा। और हम लोग आते हैं आगे की ओर। सभी को आप लोग कॉपी में नोट करते चलिए, एक कॉपी में इसको नोट करते चलिए, आप लोग को सारे चीज़ें समझ में आ जाएगी। ओके, मजा आ रहा होगा। अब हम लोग आते हैं गोवा। गोवा, गोवा भी एक राज्य है। गोवा की जो राजधानी है वो पणजी है। कहाँ? गोवा की राजधानी कहाँ है दोस्तों? तो इसकी जो राजधानी है वो पणजी है, ठीक है। और यहाँ की जो कुल जनसंख्या है वो मात्र सॉरी जनसंख्या नहीं, क्षेत्रफल सैंतीस हजार दो वर्ग किलोमीटर, सॉरी सैंतीस हजार भी नहीं, तीन हजार सात सौ दो वर्ग किलोमीटर, ठीक है, यानी सैंतीस सौ दो वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। और यहाँ पे मात्र दो जिला है, सबसे कम जिला यहाँ है लेकिन सबसे ज़्यादा विकसित है। हमारा बिहार में अड़तीस जिला है, फिर भी ये बिहार है जो पिछड़े राज्य के दर्जा में आता है, यानी पिछड़ा राज्य इसको कहा जाता है, बीमारू राज्य, बीमारू राज्य, ठीक है। तो यहाँ पे गोवा में दो क्या है, दो जिले हैं मात्र, और क्षेत्रफल भी कम है। लिंगानुपात की बात करें तो ये बिहार से ज़्यादा है, नौ सौ तिहत्तर, ठीक है। और आगे की ओर हम लोग आते हैं, इस यहाँ जो साक्षरता दर है ये भी अधिक है, अट्ठासी पॉइंट सेवन थ्री प्रतिशत। यहाँ पे जो शिक्षित लोगों की संख्या है वो भी अधिक है, बिहार से बहुत ज़्यादा है। यहाँ की मुख्य भाषाएं हैं कोंकणी, कोंकणी, यहाँ की मुख्य भाषाएं कोंकणी और मराठी। तो क्वेश्चन आता है यहाँ से कि कोंकणी कहाँ की मुख्य भाषा है, तो कोंकणी है जो गोवा की, गोवा में कोंकणी बोला जाता है और मराठी भी बोला जाता है। तो ये चीज़ें बेसिक था। हम लोग क्या पढ़े कि गोवा की राजधानी पणजी, गोवा की कुल क्षेत्रफल सैंतीस सौ दो किलोमीटर, सैंतीस सौ दो वर्ग किलोमीटर। यहाँ पे कुल कितने जिले, दो जिले। यहाँ के लिंगानुपात नौ सौ तिहत्तर और यहाँ की साक्षरता दर अट्ठासी पॉइंट सात तीन प्रतिशत। यहाँ की मुख्य भाषा दो भाषा, कोंकणी, मराठी। ये चीज़ें आप लोग समझिए। अगर अच्छा ये तो हो गया। अब इसकी स्थापना की बात करें तो 19 दिसंबर 1961 को गोवा को पुर्तगालियों के 19 दिसंबर 1961 को, कब दोस्तों, 19 दिसंबर 1961 को गोवा को क्या किया गया कि पुर्तगालियों के अधिकार से मुक्त करा लिया गया। क्वेश्चन आ सकता है कि गोवा को पुर्तगाली, गोवा के ऊपर पहले किसका शासन था, तो पुर्तगाली लोगों का था। ये पुर्तगालियों के चंगुल से कब, यानी पुर्तगालियों से ये मुक्त कब कराया गया, तो 19 दिसंबर 1961 ईस्वी को इसको पुर्तगालियों से मुक्त करा दिया गया। और इसे बमन और दीव के, सॉरी इसे बमन नहीं दमन, और इसे दमन और दीव के साथ मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश बना, बनाया गया। यानी ये जो गोवा था, गोवा केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन गोवा स्पेशली इसको हम केंद्र शासित प्रदेश नहीं बोलेंगे क्योंकि दमन दीव के साथ मिला गया। तो हमारा जो केंद्र शासित प्रदेश हो गया वो हो गया दमन दीव। दमन दीव हमारा केंद्र शासित प्रदेश है, यानी कि गोवा को भी उसी में सम्मिलित कर लिया गया, ठीक है। यानी कि उन्नीस, उन्नीस दिसंबर 1961 को पुर्तगालियों से मुक्त कराया गया और इसको दमन दीव के साथ जोड़ दिया गया और केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया।
जबकि तीस मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा का पूर्ण राज तथा दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया। तीस मई तीस मई है, हाँ तीस मई, तीस मई उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को पूर्ण राज्य का इसको दर्जा दिया गया तथा दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया। यानी 10 मई उन्नीस सौ सतासी को इसको पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया और इसको बाद दमन और दीव को भी केंद्र शासित प्रदेश अलग घोषित कर दिया गया। ठीक है, तो ये जो <clears throat> पूर्ण राज्य का दर्जा कब इसको मिला, तो 30 मई उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को गोवा को। तो ये चीज़ें आप लोग समझें, नोट करते चलिए, हम लोग फिर एक एक राज्यों को पढ़ेंगे। और एक बात और इसमें कहता है कि यह राज्य कोंकण रेलवे के माध्यम से मुंबई तथा मंगलुरु से जुड़ा हुआ है। कोंकण रेलवे स्टेशन एक है, कोंकण रेलवे स्टेशन से मुंबई और मंगलुरु से जुड़ा हुआ है। यानी कि कोंकण जो रेलवे स्टेशन है उसके द्वारा मुंबई और मंगलुरु से जुड़ा हुआ है। गोवा बॉम्बे उच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। गोवा किस उच्च न्यायालय में? तो बॉम्बे, बॉम्बे उच्च न्यायालय के अधीन आता है, जबकि अरुणाचल प्रदेश आया था गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। ये जो अरुणाचल प्रदेश है वो गुवाहाटी उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है, जबकि गोवा है जो बॉम्बे उच्च न्यायालय के अंतर्गत आता है। और कोंकण एक रेलवे स्टेशन है जिसके द्वारा ये मुंबई से मंगलुरु तक जुड़ा हुआ है। आगे की ओर हम लोग आते हैं। अब हमारा जो अगला जो राज्य है वो है गुजरात। गुजरात, और सभी को पता होगा कि हमारा जो पीएम है माननीय नरेंद्र मोदी जी, ये गुजरात के ही रहने वाले हैं। और गुजरात की जो राजधानी है वो कहाँ है? तो गांधीनगर। गुजरात की राजधानी कहाँ है दोस्तों? गांधीनगर है। यहाँ की कुल क्षेत्रफल के, तो यहाँ तो और अधिक क्षेत्रफल है, एक लाख छियानवे हजार, एक लाख छियानवे हजार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर है। एक लाख छियानवे हजार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर यहाँ की कुल क्षेत्रफल है। अच्छा, यहाँ पे कुल जिले की बात करें तो तैंतीस जिला है। यहाँ पे कुल जिले की बात करें तो तैंतीस जिले हैं। लिंगानुपात की बात करें तो 919 है। और साक्षरता दर की बात करें तो ये कितना है? 78.03 प्रतिशत है।
और यहाँ की जो मुख्य भाषाएँ हैं वो गुजराती है। कैसी भाषा बोला जाता है? तो गुजराती एक भाषा होती है, गुजराती भाषा यहाँ पे बोली जाती है। तो ये बेसिक जानकारी फिर से हम लोग आते हैं। गुजरात का राजधानी गांधीनगर, यहाँ का जो टोटल क्षेत्रफल एक लाख छियानवे हज़ार दो सौ चौवालीस वर्ग किलोमीटर, कुल जिले नौ सौ तैंतीस, लिंगानुपात नौ सौ उन्नीस, साक्षरता दर seventy eight point zero three प्रतिशत और भाषा मुख्य भाषा गुजराती। ये हो गया। इसकी स्थापना की बात करते हैं तो 1 मई 1960 ईस्वी को इसका स्थापना किया गया था। 1 मई 1960 ईस्वी को गुजरात का स्थापना किया गया था। गुजरात का स्थापना दिवस कब दोस्तों? तो 1 मई 1960 ईस्वी को गुजरात का स्थापना किया गया था। यह भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित है, यानी कि भारत के ये एकदम पश्चिम में है। तो क्वेश्चन आता है कि भारत का पश्चिमी राज्य कौन है? तो गुजरात को, अगर गुजरात ऑप्शन में रहे तो गुजरात को ही मारना है। आगे की ओर हम लोग आते हैं। गुजरात के बारे में हम लोग पढ़ लिए। गुजरात का राजधानी था गांधीनगर। यहाँ के लिंगानुपात कितना था दोस्तों? 919 था। यहाँ की मुख्य भाषाएँ था गुजराती। और ये अपना अस्तित्व में कब हुआ, कब आया? तो एक मई 1960 ईस्वी को आया था, यानी कि इसका स्थापना एक मई 1960 ईस्वी को। अब इसकी बात करते हैं इसकी स्थिति की, तो गुजरात के पश्चिम और उत्तर पश्चिम में अरब सागर, यानी कि उत्तर पश्चिम में, उत्तर पश्चिम में क्या है? अरब सागर है। गुजरात के उत्तर पश्चिम में क्या है? अरब सागर है। जबकि उत्तर पश्चिम में तो अरब सागर हो गया, तथा उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान भी स्थित है। तथा उत्तर पश्चिम में पश्चिम गुजरात के पश्चिम और उत्तर पश्चिम में अरब सागर हो गया, और उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान भी है। उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान भी है। ये था दक्षिण दक्षिण उत्तर पूर्व में, सॉरी पश्चिम और उत्तर पूर्व में, उत्तर पश्चिम में अरब सागर तथा उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान स्थित है। गुजरात सबसे लंबी तट रेखा रेखा वाला राज्य है, जिसकी तट रेखा लगभग 1600 किलोमीटर, यानी कि गुजरात है जो सबसे ज़्यादा किलोमीटर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। और किसके साथ? तो पाकिस्तान के साथ। इसका उत्तर पश्चिम में अरब सागर है और उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान है, ठीक है। यानी कि इसका पश्चिम और उत्तर पश्चिम में अरब सागर, जबकि उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान है। और ये सबसे ज़्यादा तट रेखा की निर्माण करती है, यानी कि सबसे ज़्यादा तट रेखा कौन तय करती है? तो गुजरात। और कितना? तो 1600 किलोमीटर, यानी कि 1600 किलोमीटर तक ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, जो कि सबसे बड़ी है। क्वेश्चन आती है कि भारत का कौन सा राज्य सबसे अत्यधिक अंतर्राष्ट्रीय तटीय रेखा का निर्माण करती है? तो वो है गुजरात। कितना करती है? तो 1600 किलोमीटर।
और गुजरात भारत में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य भी है। सबसे ज़्यादा कपास कहाँ उपजाया जाता है? तो गुजरात में। क्वेश्चन आ सकता है कि कपास का उत्पादन की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, यानी कौन भारत के कौन से राज्य में अत्यधिक कपास उपजाया जाता है, उत्पादन होता है, तो वो है गुजरात। ओके, फाइनल हो गया हम लोगों को गुजरात के बारे में। अब हम लोग आते हैं, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं हरियाणा। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? हरियाणा। अब ये जो हरियाणा है, हरियाणा की राजधानी सभी को पता होगा क्या है, चंडीगढ़ है। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़। यहाँ पे कुल जिले की बात करें तो 22 जिले हैं। कितना जिले हैं दोस्तों? 22 जिले हैं। अच्छा, ये तो हो गया। यहाँ का क्षेत्रफल की बात करें तो यह है चौवालीस हजार दो सौ बारह किलोमीटर वर्ग किलोमीटर, ठीक है, चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। यहाँ के लिंगानुपात दोस्तों आठ सौ उनासी है लगभग। और यहाँ साक्षरता दर कितना है दोस्तों? पचहत्तर पॉइंट पचहत्तर पॉइंट फाइव फाइव प्रतिशत है। पचहत्तर पॉइंट फाइव फाइव प्रतिशत यहाँ की लिंगानु, यहाँ की साक्षरता दर है। इसका जो स्थापना है दोस्तों एक नवंबर, एक नवंबर, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था, जबकि गुजरात की जो स्थापना हुआ था एक मई 1960 ईस्वी को हुआ था। और ये जो बिहार का स्थापना एक इकतीस मार्च 1936 ईस्वी को हुआ था, ठीक है। यहाँ की जो मुख्य भाषा है गुजरात की जो, सॉरी गुजरात बोल रहे हैं, हरियाणा की जो मुख्य भाषा है वो है हिंदी, ठीक है। यानी बिहार की जो मुख्य भाषा है वो हरियाणा की भी है। और पचरंग अचार के अतिरिक्त पानीपत में हथकरघे से निर्मित होने वाले वस्तु कालीन पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। यहाँ पे पचरंगा बनाया जाता था अचार, ये पचरंगा अचार और हथकरघे से जो बनाया गया, हाथ से यानी चरखा से जो बनता था वस्तु, वो वस्तु विश्व में प्रसिद्ध है। आज भी यहाँ पे मेले लगते हैं। इसका हथकरघा जो वस्तु होता है उसको खरीदारी करने वाले लोग विदेश विदेश से आते हैं हरियाणा का। और यहाँ पे पचरंगा अचार के लिए फेमस है। कौन सा पचरंगा अचार हम लोग खाते हैं ना, बाजार में आता है इतना बड़ा डब्बा में, उसमें मिर्च और नींबू वगैरह टोटल चीज़ उसमें रहता है, मिक्सअप रहता है। यहाँ प्रत्येक फरवरी, प्रत्येक वर्ष फरवरी माह में सूरज कुंड में विश्व प्रसिद्ध हस्तशिल्प, हस्तशिल्प मेला लगता है। कहाँ मेला लगता है? तो सूरज कुंड में।
कौन? हस्तशिल्प मेला, यानी हस्तशिल्प मेला यानी कि हाथ से बनाया गया जो वस्तु है ना, उसको इसका मेला लगता है। और यहाँ लोग आता है विश्व दूर दूर से, यानी कि पूरे विश्व के देशों से यहाँ पे मेले के जो वस्तु में, मेले में जो वस्तु बिक्री होता है उसको खरीदारी करने के लिए विदेशों से यहाँ पे लोग आते हैं। तो आप लोग इतने चीज़ों को जाने हरियाणा के बारे में। आगे हम लोग आते हैं। अच्छा लग रहा होगा अगर तो कमेंट ज़रूर कीजिए। हरियाणा का जो फेमस है, जो अचार पचरंगा है, इसका जो स्थापना हुआ था वो कब हुआ था दोस्तों? तो इसका स्थापना हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी को। और यहाँ पे हस्तशिल्प मेला लगता है जो सूरज कुंड में लगता है। और यहाँ का जो मुख्य भाषा है वो हिंदी ही है, बिहार का है वो। अब हम लोग आते हैं कहाँ दोस्तों? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश, और ये जो हिमाचल प्रदेश है उसका जो राजधानी है कहाँ है? शिमला है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है दोस्तों? शिमला है। और इसका कुल क्षेत्रफल की बात करें तो पचपन हजार छः सौ, पचपन हजार छः सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर यहाँ की कुल क्षेत्रफल है, ठीक है। और यहाँ पे कुल जिले की बात करें तो यहाँ भी जिला कम ही है, बारह जिला है, जबकि हरियाणा में कितने जिले? बाईस जिले, ठीक है। और यहाँ हम लोग पढ़ रहे थे गुजरात में कितने ज़िले हैं दोस्तों? तो तैंतीस ज़िले हैं। बिहार में कुल अड़तीस ज़िले हैं। तो इन चीज़ों को आप लोग नोट करते चलिए। यहाँ का जो लिंगानुपात है दोस्तों वो नौ सौ बहत्तर है। कितना है? नौ सौ बहत्तर। साक्षरता दर की बात करें तो ये बेरासी पॉइंट अस्सी प्रतिशत है, एट जीरो प्रतिशत है। यहाँ की जो मुख्य भाषा है वो हिंदी है, हिंदी और डोगरी और पहाड़ी। चूँकि जो शिमला है वो पहाड़ी इलाका है तो यहाँ पे हिंदी तो बोला ही जाता है, डोगरी भाषा क्वेश्चन आता है ये सब सिंपल, तो ये सब सब लोग जानता है, पहाड़ी हिंदी ये सब, ये सब डोगरी होता है, उड़िया होता है, ये सब जो भाषा होता है वो अजीब तरीके का होता है। तो क्वेश्चन आता है कि डोगरी कहाँ का प्रसिद्ध, डोगरी किस राज्य का प्रसिद्ध भाषा है, यानी मुख्य भाषा है। तो डोगरी है जो शिमला का, यानी शिमला कहने का मतलब है हिमाचल प्रदेश का डोगरी है जो फेमस भाषा। तो हिमाचल प्रदेश में तीन फेमस भाषा, मुख्य भाषा हिंदी, डोगरी और पहाड़ी, ठीक है।
इसकी स्थापना की बात करें तो क्या हुआ कि तीस तीस पहाड़ी रियासतों को एकीकृत कर, यानी स्वतंत्रता के बाद जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो तीस पहाड़ी इलाकों को क्या किया, कर दिया गया, तीस जो पहाड़ी इलाका था वो सभी को एक एकत्रित करके, यानी कि जमा कर दिया गया, एकी एकीकृत करके, यानी एकीकृत कहने का मतलब एकीकरण, एकीकरण मतलब होता सभी को एक में मिलाकर, यानी कि ये जो हिमाचल प्रदेश है उसको तीस से तीस पहाड़ी इलाकों को मिलाकर बनाया गया था। कब? स्वतंत्रता के बाद। एग्जैक्ट डेट कब देखते हैं हम लोग। पंद्रह अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश की स्थापना की गई। कब? पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को हिमाचल प्रदेश को स्थापना की गई। और 1 नवंबर 1966 को पंजाब के अस्तित्व में आने पर कुछ अन्य संबंधित क्षेत्रों को हिमाचल प्रदेश में मिला लिया गया। 25 जनवरी 1971 को हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, यानी कि हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ? 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को। हिमाचल का स्थापना कब हुआ था? तो 15 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी स्वतंत्रता के बाद। तो ये चीज़ें हम लोगों ने जाना हिमाचल के बारे में। अगर हिमाचल प्रदेश को देवभूमि के रूप में जाना जाता है, हिमाचल प्रदेश को किस रूप में जाना जाता है? देवभूमि के रूप में। क्वेश्चन आता है कि देवभूमि के नाम से कौन जाना जाता है? तो हिमाचल प्रदेश। तो हम लोग पढ़ लिए, फिर से आते हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, यहाँ का क्षेत्रफल पचपन हज़ार छः सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर, कुल जिला बारह, लिंगानुपात नौ सौ बहत्तर, साक्षरता दर बिरासी पॉइंट अस्सी प्रतिशत, मुख्य भाषा हिंदी, डोगरी, पहाड़ी। और इसका स्थापना पंद्रह अप्रैल ग्यारह, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को, और इसका पूर्ण राज्य का दर्जा तो 25 मई उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को। कब हुआ दोस्तों? तो 25 मई, सॉरी 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को, 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को। ठीक है, तो आप लोग इसे नोट कीजिए। हम लोग अभी देखा कि हिमाचल प्रदेश की जो राजधानी था वो शिमला था। हिमाचल प्रदेश को देव भूमि के नाम से जाना जाता है। इसका जो स्थापना हुआ था वो हुआ था एक अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी को हुआ था, और इसको पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी को दिया गया था। ठीक है, इसको देवभूमि के भी नाम से जाना जाता है। आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं तो वो आता है जम्मू और कश्मीर। कहाँ? जम्मू और कश्मीर। क्या हम लोग देखेंगे दोस्तों? जम्मू और कश्मीर। और यहाँ की जो राजधानी है दोस्तों वो कहाँ है? श्रीनगर। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर है, लेकिन ये ग्रीष्मकाल में श्रीनगर में इसकी राजधानी होती है, जबकि शीतकाल में जम्मू हो इसकी राजधानी होती है। यानी कि ये जो श्रीनगर है वो ग्रीष्मकाल के लिए जाना जाता है और शीतकाल के लिए जाना जाता है जम्मू, इसीलिए तो इसका नाम पड़ा जम्मू कश्मीर। ठीक है, अच्छा ये तो हो गया। इसका कुल क्षेत्रफल की बात करें तो सबसे अधिक क्षेत्रफल है दो लाख बाईस हजार दो सौ छत्तीस, बहुत बड़ा हिस्सा है। इसीलिए तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान हमेशा एक दूसरे से क्या करते रहते हैं, टकराव करते रहते हैं। यहाँ कुल जिले की बात करें तो यहाँ 21 जिला है। अभी हम लोगों ने पढ़ा था, किसके बारे में पढ़ रहा था, हिमाचल प्रदेश में 12 ही जिला था, इसमें 21 जिला है। यहाँ की लिंगानुपात दोस्तों कितना है, आठ सौ नवासी है। यहाँ के लिंगानुपात कितना है, आठ सौ नवासी है। यहाँ की जो मुख्य भाषा है, मुस्लिम यहाँ अधिक रहता है, तो <coughs> मुस्लिम के लिए उर्दू, डोगरी, डोगरी हिमाचल प्रदेश का भी भाषा था, कश्मीरी और लद्दाखी, लद्दाखी भाषा। यहाँ पे उर्दू, डोगरी, कश्मीरी और लद्दाखी, लद्दाखी भाषा बोला जाता है, ये आप लोग जानें। उसके बाद आता स्थापना, तो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को यहाँ राजा हरि सिंह ने भारतीय संघ में इसके विलय से संबंधित समझौते पर हस्तक्षेप, हस्ताक्षर किए थे। यानी 26 अक्टूबर, 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को एक राजा था, कौन? राजा हरि सिंह ने भारतीय संघ में, यानी कि भारत, भारत का जो संघ था, भारत का जो संविधान था, उसके इससे संबंधित इस पे हस्ताक्षर, इसके समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। श्रीनगर के सिराज बाग में ट्यूलिप गार्डन लगान पुष्पोत्पादन विभाग की एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। यह एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है। श्रीनगर के सिराज बाग ट्यूलिप गार्डन कहाँ? तो सिराज बाग, सिराज बाग ट्यूलिप गार्डन है, जहाँ पे फूलों की गार्डन है, एक ट्यूलिप गार्डन। कौन सा दोस्तों? Tulip garden. आ ये जो गार्डन है ना, वो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है, ठीक है। इसमें मार्च के अंतिम सप्ताह से सप, अप्रैल के अंतिम सप्ताह तक पुष्प खिले रहते हैं। मार्च के अंतिम सप्ताह तक, सप्ताह से अप्रैल के प्रथम सप्ताह तक इसमें फूल खिला हो रहा था। ट्यूलिप गार्डन कहाँ है? तो ये है कश्मीर में। और कश्मीर के किस हिस्से में? यानी श्रीनगर में है। श्रीनगर के किस हिस्से में? तो सिराज बाग है, सिराज बाग है। ओके। और इसकी स्थापना कब हुआ? तो 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को एक राजा था, राजा हरि सिंह, इसने भारतीय संघ में इसके, इसके समझौते पर हस्ताक्षर करके इसका स्थापना दिवस के रूप में इसको जाना जाता है। आइए अब हम लोग आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं झारखंड की ओर। किसको ओर हम लोग देखेंगे? झारखंड को हम लोग देखेंगे। ओके, तो अभी तक हम लोगों ने देखा था, <clears throat> किसको देखा था दोस्तों? जम्मू कश्मीर को। अब हम लोग आगे की ओर आते हैं। ट्यूलिप जो गार्डन था वो जम्मू कश्मीर में था, जो एशिया का सबसे बड़ा गार्डन था। यहाँ पे मार्च का जो अंतिम सप्ताह है, वहाँ अंतिम सप्ताह से लेकर अप्रैल के प्रथम सप्ताह तक पुष्प खिले रहते हैं। ट्यूलिप जो गार्डन है वो फूलों की गार्डन है, फूलों की गार्डन है दोस्तों, ठीक है। अब हम लोग आते हैं झारखंड की ओर। कौन सा दोस्तों? झारखंड। और झारखंड की राजधानी सभी को पता है कहाँ है दोस्तों? तो झारखंड की जो राजधानी है वो है रांची है। और यहाँ का जो क्षेत्रफल है ये भी उनासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर है, यानी बिहार से छोटा ही है। कितना? उनासी हजार सात सौ सोलह वर्ग किलोमीटर। और यहाँ की जो राजधानी रांची बता ही दिए। कुल जिला यहाँ पे चौबीस जिला है। हमारा बिहार में अड़तीस जिला, यहाँ चौबीस जिला। साक्षरता दर की बात करें दोस्तों तो ये है 66.41 प्रतिशत यहाँ की साक्षरता दर है। लिंगानुपात की बात करें तो 948 है। मुख्य भाषा की बात करें तो यहाँ भी हिंदी है, क्योंकि ये बिहार से ही अलग हुआ, इसलिए यहाँ की भाषा भी हिंदी है। इसकी स्थापना की बात करें तो आप लोग को बता दिए थे कि 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार से इसका पृथक्करण करके भारत, बिहार का लगभग खनिज संसाधनों के हिस्से में से लगभग 46 प्रतिशत दक्षिणी इलाकों को पंद्रह नवंबर 2000 ईस्वी को पृथक्करण करके भारत के अट्ठाईसवें रूप, राज्य के रूप में, अट्ठाईसवें राज्य के रूप में झारखंड को अलग कर दिया गया था। तो वही बोल रहा है कि 15 नवंबर 2000 को बिहार के दक्षिणी भागों को पृथक्करण कर झारखंड का भारतीय संघ के अट्ठाईसवें राज्य के रूप में गठित किया। इसकी स्थिति की बात करें तो झारखंड के पूरब में पश्चिम बंगाल है, पूरब में पश्चिम बंगाल, पूरब में पश्चिम बंगाल है झारखंड का पूरब में पश्चिम बंगाल, जबकि पश्चिम में उत्तर प्रदेश है यानी यूपी है, और उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ भी है पश्चिम में, छत्तीसगढ़। और साथ ही साथ क्या है, उत्तर में बिहार, उत्तर में बिहार है और दक्षिण में उड़ीसा है। दक्षिण में क्या है दोस्तों, ओडिशा, उड़ीसा। अब ये जो उड़ीसा है उसका वर्तना, वर्तमान जो नाम है ओडिशा, क्या ओडिशा, ओडिशा है। झारखंड का क्षेत्र में मुख्य रूप से छोटा नागपुर का पठार तथा संथाल परगना के वन क्षेत्र है। छोटा नागपुर का पठार का वन क्षेत्र और एक क्या है दोस्तों, संथाल परगना के वन क्षेत्र झारखंड के हिस्से में ही पड़ता है। झारखंड के घाटशिला में भारत के प्रथम तांबा परगलन संयंत्र की स्थापना की गई। भारत के प्रथम तांबा परगलन कहाँ संयंत्र स्थापना की गई, तो घाटशिला में। और ये घाटशिला कहाँ है, तो झारखंड में ही है। तो इतनी चीज़ें आप लोग जाने झारखंड से जुड़े हुए, तो ये चीज़ें हो गया। तो आज हम लोगों ने 10 राज्यों के बारे में पढ़ चुके हैं और टोटल हमारा 29 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश है और टोटल मिलाकर हो जाता है 36 और 36 में से 10 को हम लोगों ने आज पढ़ लिए। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी जानकारी था जो आप लोग शायद नहीं जानते होंगे, और जानते भी होंगे तो आप लोग को रिवाइज हो गया होगा और एग्ज़ाम का जो एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं उसको आप लोग अच्छे तरीके से रिवाइज ही करना सीखे ताकि एक भी क्वेश्चन ना छूटे। तो कैसा लगता है ये मेरा वीडियो कमेंट में आप लोग बताइए। फिर हम लोग मिलते हैं नए वीडियो के साथ नए एपिसोड में, Indian geography का छठा लेक्चर में हम लोग मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।